जिंदगी में लिया हुआ आपका एक छोटा सा फैसला सिर्फ आपकी नहीं बल्कि पूरे ब्रह्मांड, पूरे यूनिवर्स को बदल सकता है। ऐसा ही एक किस्सा है सौ से भी ज्यादा साल पुराना। ईयर 1914 में यूरोप में एक चलती हुई गाड़ी का ड्राइवर राइट लेने के बजाय लेफ्ट टर्न ले लेता है और इस रॉन्ग टर्न की वजह से वर्ल्ड वॉर वन हुआ, वर्ल्ड वॉर टू हुआ, पर्ल हार्बर की घटना हुई, हिरोशिमा नागासाकी पे बॉम्ब गिरा, हिटलर जैसे तानाशाह पैदा हुए और आठ करोड़ से भी ज्यादा लोग मारे गए। जी हां, सब कुछ बस एक रॉन्ग टर्न की वजह से। तो 1914 में ऐसा क्या हुआ और butterfly effect क्या होता है, ये आज मैं Hasan आपको अपने personal development channel bloom and evolve पर बताऊंगा। तो जल्दी से प्रेस करिए लाइक बटन और चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि बाद में आप भूल जाएंगे और बाद में आप इसलिए भूल जाएंगे क्योंकि आज आपके होश उड़ने वाले हैं। हमारा ये संसार या पूरा ब्रह्मांड एक ही धागे में बंधा हुआ है। The entire universe is stitched in the same fabric. किसी भी कपड़े का एक छोर खींचने से दूसरा छोर भी खिंच जाता है। हम पूरे दिन लाइफ के छोटे या बड़े decisions लेते रहते हैं। हमारे हर डिसीजन के साथ हमारा पूरा यूनिवर्स बदल जाता है। हर छोटा डिसीजन भी इस यूनिवर्स को एक नया डायरेक्शन देता है। आप हर दिन जो चॉइसेस लेते हैं वो आपकी और आपके आने वाले जनरेशंस की जिंदगियां बदल देती हैं। इसी फिनोमेनन को कहते हैं the butterfly effect. इसको गहराई से समझने के लिए हम वापस चलते हैं 1914 की उस ऑस्ट्रिया में, जहां पर एक रॉन्ग टर्न की वजह से बड़े-बड़े वर्ल्ड इवेंट्स हुए। 1914 में साराखेवो बोस्निया का कैपिटल था। बोस्निया उस वक्त ऑस्ट्रिया हंगरी एम्पायर के कंट्रोल में चलता था। तो 28 जून 1914 की सुबह आर्क ड्यूक फ्रांज फर्डिनांड, जो कि ऑस्ट्रिया हंगरी सिंहासन के वारिस थे, वो अपनी वाइफ सोफी के साथ साराखेवो के एक फंक्शन से वापस अपने घर जा रहे थे। रास्ते में उनके ड्राइवर ने एक गलत टर्न ले लिया और उनको कार को रोककर वापस यू टर्न लेना पड़ा। बस इसी जगह पे एक कैफे था जहां सर्बिया से आया हुआ एक विद्रोही सैंडविच खा रहा था। उस विद्रोही यानी रिबेल का नाम था गैवरीलो प्रिंसिप, जो सर्बिया से फ्रांज फर्डिनांड को मारने आया था। फ्रांज फर्डिनांड की कार को अपने सामने देखकर गैवरीलो प्रिंसिप अपनी किस्मत पर यकीन नहीं कर पाया। उसने सोचा फ्रांज फर्डिनांड को मारने का इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा। गैवरीलो प्रिंसिप आधा सैंडविच छोड़कर कैफे से बाहर भागा। पहली गोली से उसने रानी को मारा, दूसरी गोली से फ्रांज फर्डिनांड को। इन दोनों मौतों का बदला लेने के लिए ऑस्ट्रिया हंगरी ने जर्मनी के साथ हाथ मिलाया और सर्बिया पर अटैक कर दिया। उधर रशिया ने सर्बिया के सपोर्ट में आर्मी तैयार की तो जर्मनी ने रशिया पे अटैक कर दिया।
फ्रांस ने जब रशिया को सपोर्ट दिखाया तो जर्मनी ने फ्रांस को भी अटैक कर दिया। फ्रांस के सपोर्ट में यूके ने जर्मनी पर अटैक कर दिया और इस तरह हुआ दुनिया का सबसे पहला विश्व युद्ध, यानी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। अगर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर नहीं हुआ होता तो सेकंड वर्ल्ड वॉर नहीं हुआ होता और पर्ल हार्बर की घटना नहीं हुई होती, हिरोशिमा नागासाकी पे बॉम्ब नहीं गिराया होता, हिटलर जैसा डिक्टेटर पैदा नहीं होता और करोड़ों लोगों ने अपनी जान नहीं गंवाई होती। यह ताकत है butterfly इफेक्ट की। बट ये butterfly इफेक्ट आया कहां से? तो एडवर्ड नॉर्टन लॉरेंस एक अमेरिकन मैथमेटिशियन और मीटियोरोलॉजिस्ट थे जो मौसम में आते हुए बदलाव को स्टडी करते थे और वेदर कंडीशंस को प्रिडिक्ट करते थे। एक बार उनको अपने सिस्टम में टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, विंड स्पीड वगैरह की वैल्यूज डालनी थी। इसके बाद उनके सिस्टम को एग्जैक्ट वेदर कंडीशंस को प्रिडिक्ट करना था। इस बार उन्होंने डेसिमल वैल्यूज की कुछ डेसिमल प्लेसेस को राउंड ऑफ कर दिया और सिस्टम में फीड कर दिया। ऐसा करने पर जो रिजल्ट आया तो उनके होश ही उड़ गए। उन्होंने देखा कि डेटा में बहुत छोटा सा चेंज करने पर पूरा प्रिडिक्शन ही बदल गया। जो अब तक खुला मौसम और धूप थी वो इनपुट का थोड़ा सा चेंज करने पर बहुत बड़ी आंधी तूफान का इशारा देने लगा। ये देखते हुए लॉरेंस ने काफी बार डेसिमल प्लेसेस में चेंजेस करे और रिजल्ट्स की वैल्यू को एक ग्राफ में प्लॉट किया। उस पैटर्न को उन्होंने स्ट्रेंज अट्रैक्टर का नाम दिया, जिसकी लाइंस बिल्कुल एक butterfly की तरह दिखती थी, इसीलिए butterfly इफेक्ट। लेकिन क्या butterfly इफेक्ट हमारी जिंदगी को भी अफेक्ट करता है? बिल्कुल करता है, हर वक्त करता है। हम लाइफ के हर पल कोई ना कोई डिसीजन ले रहे होते हैं। आइसक्रीम खाएं या कोल्ड ड्रिंक पिएं, जॉब करें या बिजनेस करें, मूवी जाएं या शॉपिंग, हेल्दी खाएं या जंक फूड, हर वक्त एक डिसीजन के साथ आपका यूनिवर्स दो भागों में बंट जाता है। जो चॉइसेस आपने ले ली वो यूनिवर्स जिंदा रहता है और दूसरा यूनिवर्स खत्म हो जाता है, या कुछ थ्योरीज में उसको पैरेलल यूनिवर्स बोला जाता है। दिसंबर 2019 में कुछ ऑनलाइन आर्टिकल्स में आना शुरू हुआ कि एक बीमारी मेनलैंड चाइना में फैल रही है जिसके सिम्टम्स खांसी, जुकाम, फीवर, कॉमन कोल्ड जैसे हैं। जनवरी आते आते कुछ देशों ने इसको नॉर्मल वायरल फीवर बताकर डिसमिस ही कर दिया, लेकिन उसके बाद छोटी सी न्यूज और नॉर्मल लगने वाले वायरल फीवर ने पूरी दुनिया के मेडिकल, फाइनेंशियल, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम्स को घुटनों पर ला दिया। कोविड 19 भी वुहान के जीरो पेशेंट से शुरू हुआ और पूरी दुनिया को उसने हमेशा के लिए बदल दिया। चाइना का ही हम एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। चाइना में बहुत सारी प्लास्टिक टॉयज की फैक्ट्रीज हैं। काफी सारी फैक्ट्रीज में वेंटिलेशन अच्छा ना होने की वजह से प्लास्टिक में से निकलने वाली गैसेस एग्जिट नहीं हो पाती। जो वहां वर्कर्स काम कर रहे होते हैं वो काफी साल तक उन गैसेस को इनहेल करते रहते हैं और उनको बेंजीन पॉइजनिंग हो जाती है जो बाद में कैंसर बनाती है। वो लोग जल्दी ही मेडिकली अनफिट हो जाते हैं और एक दिन कैंसर से अपनी जंग हार जाते हैं। उन वर्कर्स की फैमिलीज कैंसर के इलाज में पहले ही अपना सब कुछ गवा चुकी होती हैं और इसके बाद उनकी फैमिली में कोई अर्निंग मेंबर ही नहीं रह जाता। अगर हम butterfly इफेक्ट को समझते हैं तो ये जानते हैं कि आज उन वर्कर्स की फैमिलीज इतना सफर कर रही हैं एक छोटी सी वजह से, कि उन फैक्ट्रीज में अच्छा वेंटिलेशन सिस्टम नहीं था। Butterfly Effect के रिजल्ट्स दोनों पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकते हैं। इसके इफेक्ट्स बहुत साल बाद भी आ सकते हैं और इमीडिएट भी हो सकते हैं। इसी के एक इंटरेस्टिंग किस्से को जानते हैं। यह घटना यूएस के न्यूजर्सी की है। एक मैथ्स का प्रोफेसर अपने घर पे सुबह लेट उठा। जल्दी से वो रेडी हुआ और उसने ब्रेकफास्ट किया। गलती से वो अपना टिफिन टेबल पर ही छोड़ गया। जब प्रोफेसर एक्सप्रेसवे पर ड्राइव कर रहा था तो उसकी वाइफ का कॉल आया। अपना फोन पिक करने के लिए उसने डैशबोर्ड तक हाथ बढ़ाया। बस एक माइक्रो सेकेंड का फोकस हटा और उसका एक्सीडेंट हो गया। टिफिन भूल जाना एक छोटी सी बात थी, लेकिन सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स ऐसे पैटर्न में अरेंज हुए कि उसका रिजल्ट बहुत नेगेटिव आया। बाद में उसकी वाइफ ने बताया कि उस टिफिन का ही रिमाइंड करने के लिए उसने कॉल किया था और उस कॉल से एक्सीडेंट हो गया। अब इतनी छोटी भूल, एक टिफिन भूल जाने की वजह से उस प्रोफेसर ने अपनी जान गंवा दी। तो जिंदगी का हर एक पल जरूरी है, हर पल में लिया हुआ हर एक डिसीजन जरूरी है। पर आज इस कंसेप्ट को समझने के बाद कुछ छोटे-छोटे decisions आप ले सकते हैं जो आपके लिए एक नया और बेटर यूनिवर्स खोल देंगे। सबसे पहले अपनी हेल्थ की तरफ छोटे-छोटे इंप्रूवमेंट्स करिए। मॉर्निंग वॉक पर जाइए, साइकिलिंग करिए, वर्कआउट करिए या स्विमिंग करिए। इसका butterfly Effect यह होगा कि आपके बोन्स, जॉइंट्स, सारे ऑर्गन्स हेल्दी रहेंगे और जब आप 60 टू 70 इयर्स ओल्ड हो जाएंगे तो आपकी बॉडी आपको thank you बोलेगी। अपने जॉब या बिजनेस में कोई भी एक छोटी चीज रोज इंप्रूव करिए। एक जापानीज टेक्निक होती है काइजन, जो कहती है कि आप जो काम रोज करते हैं अपनी लाइफ में उसको आप थोड़ा-थोड़ा रोज इंप्रूव करिए। छोटे-छोटे इंप्रूवमेंट्स कब बड़े हो जाएं पता भी नहीं चलता। रोज जो आप डाइट लेते हैं उसमें शुगर और कार्बोहाइड्रेट्स कम लिए और फैट तो बिल्कुल ही कट ऑफ कर दिए। इसका butterfly Effect यह होगा कि आप डायबिटीज, हाई कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम से दूर रहेंगे। आज से ही थोड़ा-थोड़ा करके सेविंग्स करने की आदत डालिए, चाहे पिगी बैंक बनाइए या एसआईपी में इन्वेस्ट करिए या कोई और तरीका देखिए। Butterfly Effect से यही सेविंग आगे जाकर आपको एक सिक्योर फ्यूचर देंगी और नई अपॉर्चुनिटीज का दरवाजा खोलेंगी। थोड़ा टाइम रोज अपने पैशन को भी दीजिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप बुक रीडिंग करते हैं तो एक पैशन बनाइए कि 30 टू 40 पेजेस आप रोज पढ़ेंगे। आप कुछ वक्त में ही देखेंगे कि butterfly Effect से कितनी जल्दी और कितनी सारी बुक्स आप पढ़ डालते हैं। यही प्रिंसिपल गिटार बजाना, खाना बनाना, गार्डनिंग या किसी भी और स्पोर्ट खेलने या किसी भी काम या एक्टिविटी पर एप्लीकेबल होती है। तो इस तरह हमने जाना कि हमारे छोटे-छोटे decisions या आदत हमारी जिंदगी आबाद या बर्बाद कर देते हैं। हमको किसी भी डिसीजन या आदत को छोटा समझकर लापरवाह नहीं होना चाहिए। आपके एक डिसीजन से सिर्फ आप नहीं, पूरा ब्रह्मांड, पूरा यूनिवर्स अफेक्ट होता है। अगर आज का हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज एक छोटा सा काम हमारे लिए करिए। इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करिए। क्या पता आपका एक बटन दबाने से आपका और हमारा यूनिवर्स हमेशा के लिए बदल जाए। So until next time, bloom and evolve.